प्यारे मित्रों, शत्रु हो जाएगा हमेशा हमेशा के लिए तबाह व बर्बाद। जी हाँ भक्तों, यदि आप अपने किसी दुश्मन से, अपने किसी शत्रु से परेशान हैं, कोई व्यक्ति आपको अनावश्यक ही बार बार नुकसान पहुंचा रहा है या आपके ऊपर या आपके परिवार के ऊपर कोई व्यक्ति बुरी नज़र रखता है या आपकी जान माल का दुश्मन बन बैठा है, तो ऐसे में कुछ उपाय, कुछ टोटके कर लेने आवश्यक होते हैं। आज हम आपको दुश्मन से, शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाने का बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली अमल, महाशक्तिशाली टोटका आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप हमारे द्वारा बताई हुई विधि से कर लेते हैं तो मात्र एक घंटे के भीतर आप अपने दुश्मन से, अपने शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। शत्रु नाश का यह बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली टोटका है। जिसने भी इस विधि को किया है उसमें से सभी का काम हुआ है। आप भी इसे ज़रूर से ज़रूर करके देखें, आपका भी काम 100% होगा। वैसे तो यह बहुत ही प्रसिद्ध टोटका है, लेकिन बहुत कम तांत्रिक लोग, बहुत कम बाबा लोग इस विधि को जानते हैं। आज हम आपको पूरी विधि, कैसे इसको करना है, किस दिन करना है, किस टाइम करना है, किस प्रकार से करना है, सारा कुछ आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। और यदि आप हमें हमारे द्वारा बताई हुई विधि से इसको कर लेते हैं तो अपने दुश्मन से, अपने शत्रु से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको इसकी पूरी विधि बताता हूँ कि कैसे और किस प्रकार से आपको इसको करना है। इसको करने के लिए आपको एक वाइट प्लेन पेपर की आवश्यकता होगी। सबसे पहले आपको एक वाइट प्लेन पेपर लेना है और इसके ऊपर आपको 786 इस प्रकार से लिख देना है, ठीक है। और इस प्रकार से लाइन बनानी है, नीचे आपको शत्रु का नाम लिखना है। अब इसके अंदर आपको दो शब्द लिखने हैं। कौन से दो शब्द हैं ध्यान से देख लीजिए। आपको यहाँ पर इस प्रकार से लिखना है। सबसे पहले आपको इस प्रकार लिख देना है 3, ठीक है। फिर यहाँ पर लिखना है आपको 5 और यहाँ लिख देना है 1, यानी 15, ठीक है। इस प्रकार से आपको यह नक्श बना लेना है। शत्रु नाश का यह बहुत ही पावरफुल और महाशक्तिशाली नक्श है। अपने शत्रु का नाम लिखना है। अब इसको कागज़ को इस प्रकार से मोड़ना है। कागज़ का क्या करना है हम आपको बताएंगे, ध्यान से देखिए। इस प्रकार से कागज़ को मोड़ लेना है, ठीक है। अब इस कागज़ को एक सॉक्स लेनी है सोक्स आपको अपनी लेनी है, पुरानी सोक्स लेनी है, ठीक है। गंदी सोक्स होगी तो भी चलेगा, गंदी सोक्स ले और इसके अंदर आपको जुराब के अंदर इस कागज़ को रख देना है, सोक्स के अंदर कागज़ को रख देना है, ठीक है। अब इस सोक्स को आपको अपने हाथ में रखना है, इस प्रकार से जुराब को अपने हाथ में रखना है और एक हम मंत्र बता रहे हैं जो कि शत्रु नाश का एक पावरफुल और रियल मंत्र है। आपको सिर्फ पांच बार इस मंत्र को बोलना है। मंत्र के बीच में आपको शत्रु का नाम लेना है, यहाँ पर अमुक के स्थान पर शत्रु का नाम का उच्चारण करना है। मंत्र हम बोल करके भी बता रहे हैं किस तरह से आपको बोलना है। या करात तकस चले आओ, अमुक शत्रु हन हन फट स्वाहा, दुहाई अघोरी बाबा की। या करात तकस चले आओ, अमुक शत्रु हन हन फट स्वाहा, दुहाई अघोरी बाबा की। इस प्रकार से आपको इसके ऊपर पांच बार यह मंत्र बोल देना है। सिर्फ पांच बार के बोलने से ही यह मंत्र अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। यह इतना पावरफुल मंत्र है, सिर्फ पांच बार बोलने से ही मंत्र सिद्ध है और यह अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। अब सोक्स का क्या करना है, जुराब का क्या करना है, वो अच्छे से समझ लीजिए। यह आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी दिन कर सकते हैं। समय आपको रात्रि के समय करना है, जब भी आपको कोई देखे ना, कोई टोके ना। अब इसको जुराब का क्या करना है वो अच्छे से समझ लीजिए। जुराब को आपको चौराहे पर जाना है, ठीक है, चौराहे पर जाना है। चौराहे पर जाकर किसी भी चीज़ की सहायता से, लाइटर से या माचिस की सहायता से आपको इसको सोक्स को जला देना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है और शत्रु हमेशा हमेशा के लिए आपकी ज़िंदगी से दूर चला जाएगा। हमेशा हमेशा के लिए शत्रु बर्बाद हो जाएगा। शत्रु आपके आगे नाक रगड़ेगा, यहाँ तक कि शत्रु की मौत भी हो सकती है।